नमस्कार आप देख रहे हैं दजनता स्टॉपेज और यहां रिश्य आपको दिखा रहे हैं हम राची के 108 शेट उची सुरेश्वर महादेव मंदिर के बाहर का तश्वीर है या आपके सेन पर देख सकते हैं आज सोंबार की आखरी सोंबारी है और आज बड़ी संक्या में मं सार आपको बता दे कि जो स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा है जो लबी दूरी दिखाई पड़ रहे हैं दूरी जो है लगभग आधे किलोमीटर दूर तक लगी हुई है भगवान के पूजा अर्चना में आज जो भक्त है वह दूर दरास से पहुँचे हुए हैं और बता कि चर्चा का विषय बना हुआ है लोग यहां दूर दरा से पहुँच रहे हैं अपनी मनोकामना यहां मांग रहे हैं भगवान सिब जो है वाक्तों की मनोकामना पूरा कर रहे है अंदर का द्रिशец आपको दिखा दे कि अंदर जो है नारियल यहां फोड़ा जा रहा है नंदी भगवान है और फिसके बाद आस-पास में दूर तरह से लोग यहां पहुंच रहे हैं यहाँ देख सकते हैं स्क्रेन पर की यहाँ महिला इस मंदिर की तस्रीर को प्लिश कर रही है, बता दे कि दूरता से लोग यहाँ आते हैं और फोटोग्राप των जरूर करते हैं, क्योंकि 108 पिट का जो बूचा सिवलिंग है यहाँ, लोगों के लिए सबसे रोमान्च यहक्का स यहां पहुंच रहा हैं क्योंकि यहां पे अप जो है मेला का भी There is my मोटा मोटी बीवस्ता लग चुका है बच्छों के मनवनिजन के लिए भी तई परकार की jos भी ठीलोने भी रहे हैं कि आप लोस्ता है पार्किंग का जगा यह ओर की दूकान देख सकते हैं, पूरी तरह से 108 फिट उची यह सुरेश्वर महादे मंदीर के बाहर जो है, जो नजा रहा है, वहाँ पूरी तरह से मेला की तरह लग चुका है, इससे पहले रांची के पहाडी मंदीर में इस तरह की तस्वीर देखने को मिल रही है, आज सावन की आखरी स्व संबारी है और यह तश्वीर आपकों सी ने दिखा रहे हैं, दूर दराज से आज लोग यहां पहुंचे हुए हैं, या द्रिश आप देख सकते हैं, पुरी समीती के लोग भी इसे आज आखरी संबारी में इसे सखल बनाने में जूटे हुए हैं, ताकि आज जो भीड होता है धीर के दोलान विधी विवस्ता बनाना सुख्शे महत्पून एक कार्य में कार्य होता है और विधी विवस्ता के तहती जो है पूजा पाड़ की जो विवस्ता है वह संचालित हो पाती है, वीडियो के अंत में एक बार आप इस तरह से मंदीर को देख लें, मंदीर की जावट भी आज अंदर अनोखे डंक से की गई है और यहां जो है पार्जेंग का दृष्ट है बाकी इस वीडियो में इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले इस तरह के और वी वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे शुक्रिया